हाय ट्रेडर्स, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल The Momentum Trader में। ट्रेडर्स, आज मैं आपके साथ एक इंट्राडे स्ट्रेटजी शेयर करूंगा और ये जो इंट्राडे स्ट्रेटजी है ये है inactive VWAP intraday strategy, ठीक है, या फिर आप इसको कह सकते हैं flat VWAP intraday strategy. मतलब इस स्ट्रेटजी में हम सिर्फ और सिर्फ vwap को यूज़ करेंगे और देखेंगे कि कैसे आप vwap के मदद से एक स्टॉक के मूवमेंट को प्रेडिक्ट कर सकते हैं या फिर उसके जो मूवमेंट है उस पर एंट्री या एग्जिट बना सकते हैं। अब ये एक इंट्राडे स्ट्रेटजी है पहला। दूसरा है, अगर आप बिगिनर लेवल के ट्रेडर हैं तो हो सकता है आपको समझने में थोड़ा बहुत दिक्कत हो, क्योंकि इनएक्टिविटी पार्ट आपको मतलब, अ, कुछ हद तक थोड़े बहुत गेसेस के ऊपर ही करने होंगे। और दूसरा चीज़ है कि आप में से हो सकता है कोई, उम, बताए ये कि एक चार्टिंग स्कैनर अगर हो सके तो प्रोवाइड कीजिए, तो इस पे कोई चार्टिंग स्कैनर नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो हम जानेंगे कि कैसे इस स्ट्रेटजी को अप्लाई करना है, कैसे देखना है, सभी चीज़ें इस video में जानेंगे। तो अगर आपको ये स्ट्रेटजी पूरा जानना है तो video को एंड तक ज़रूर देखिएगा, बीच में कहीं पे स्किप मत कर दीजिएगा, हो सकता है कोई इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपसे मिस हो जाए। और एक चीज़, vwap के ऊपर और भी बहुत सारे स्ट्रेटजीज होते हैं जो आने वाले टाइम में मैं ज़रूर आपके साथ शेयर करूंगा। आज हम जानेंगे सिर्फ और सिर्फ inactive VWAP intraday trading strategy के ऊपर, या फिर आप कह सकते हैं flat VWAP intraday trading strategy के ऊपर, ठीक है। अब इस स्ट्रेटेजी का एक, अ, जो अच्छा साइड है कि आपको सुबह सुबह ही मार्केट में आके कूदना नहीं पड़ेगा कि मुझे अभी ट्रेड करना है, ठीक है, कि जैसे मुझे 9:15 बजा और ट्रेड करना है, क्यों नहीं करना है या फिर क्यों नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि ये, क्योंकि हम इस पे inactive vwap या फिर flat vwap के बारे में बात कर रहे हैं। तो अगर कोई vwap म-, मगर मतलब अगर vwap flat होने वाला है तो इसके लिए आपको थोड़े बहुत टाइम ज़रूर देने पड़ेंगे। तो एटलीस्ट 1 our 2 our तो आपको इसी में लग जाएंगे कि vwap flat है या फिर vwap trending है ये समझने में, ठीक है। तो इसीलिए इस स्ट्रेटजी में आपको 9:15 में या फिर 9:20 में कोई ट्रेड नहीं मिलेगा या फिर 9:30 में कोई ट्रेड नहीं मिलेगा। इसमें हो सकता है आपको ट्रेड मिले 11 बजे, 12 बजे, 1 बजे इस टाइम पे, या फिर 2 बजे इस टाइम के आसपास आपको ट्रेड मिल सकते हैं। मतलब थोड़े देर जब मार्केट में, अम, अ, मूवमेंट हो जाएंगे उसके बाद ही आप समझ पाएंगे कि अभी के लिए vwap इनएक्टिव है या फिर एक्टिव है, और उस हिसाब से आप अपना ट्रेड डिसाइड कर पाएंगे, ठीक है। तो देखिए, मैंने यहाँ पे रिलायंस का एग्जांपल लिया है अभी के लिए और 5 मिनट का टाइम फ्रेम मैंने सिलेक्ट किया है और यहाँ पे प्लेन एंड सिंपल vwap मेरा प्लॉट किया हुआ है, ठीक है। और vwap अगर हम प्लॉट करते हैं तो देखिए यहाँ पे कि, किस तरह का मूवमेंट हुआ शु-, अ, शुरू में। तो देखिए शुरू में भी अगर आप देखेंगे तो थोड़े देर तक, मतलब, अ, लगभग यहाँ पे आप कह सकते हैं 9:30, 9:40 तक यहाँ पे vwap थोड़े बहुत फ्लैट थे। फ्लैट मतलब या फिर इनएक्टिव मतलब मैं क्या कहने वाला हूँ कि या फिर क्या कह रहा हूँ कि vwap आपका कुछ इस तरीके का होना चाहिए, हॉरिजॉन्टल लाइन के तरह दिखने चाहिए या फिर थोड़े बहुत टिल्टेड हो सकते हैं, लेकिन इस तरीके का मूवमेंट कभी भी नहीं होना चाहिए vwap में, ठीक है। लगभग टू लगभग हॉरिजॉन्टल, ये कभी भी ऐसा तो नहीं हो पाएगा, लेकिन थोड़े बहुत इसी के आसपास होने चाहिए कि इस तरीके का कुछ स्ट्रक्चर अगर बनता है तो इसको हम Inactive VWAP या फिर flat vwap पकड़ के चलेंगे। और अगर किसी स्टॉक में flat vwap आता है तो इन जनरल ये देखा जाता है कि उस स्टॉक में एक अच्छे मूवमेंट आ जाते हैं, या तो अपसाइड या तो डाउन साइड कुछ देर बाद, मतलब जब भी vwap अपना डायरेक्शन, अ, धीरे-धीरे चेंज करने लगता है तो आपको कुछ मूवमेंट ज़रूर वहाँ पे दिखने को मिलते हैं। अब देखिए यहाँ पे क्या हुआ, रिलायंस में ये थोड़े देर तक फ्लैट रहे, उसके बाद जैसे ही यहाँ पे मूवमेंट स्टार्ट हुआ, देखिए स्टॉक ने एक अपसाइड मोमेंटम दिखाया, अच्छा मूवमेंट था यहाँ पे, लगभग, अ, 40 पॉइंट्स का मूवमेंट यहाँ पे हुआ। उसके बाद क्या हुआ, स्टॉक कम्प्लीटली साइडवेज चला गया और इस साइडवेज के चलते यहाँ पे आप देख पाएंगे vwap भी ऑलमोस्ट फ्लैट हो चुका था। अगर मैं इसको थोड़ा सा जूम करूँ तो आपको समझने में हेल्प होगा। देखिए यहाँ पे आप देखेंगे तो vwap एकदम आपका फ्लैट हो चुका था, ठीक है। flat vwap आपको दिख रहा है यहाँ पे, ऑलमोस्ट हॉरिजॉन्टल है ये vwap, इस लेवल में ऑलमोस्ट हॉरिजॉन्टली ये चल रहा है। इस तरीके का कोई स्ट्रक्चर यहाँ पे है नहीं, ये सिर्फ और सिर्फ एक फ्लैट लाइन की तरह दिख रहा है, ठीक है। तो इसको आप कह सकते हैं कि ये एक Inactive VWAP बन चुका है। अब जैसे ही आपको Inactive VWAP बनते हुए दिखेंगे तो आपको क्या करना है, आपके जो <clears throat> high है इसको मार्क कर लेना है, क्योंकि आप यहाँ पे बाय साइड पे ट्रेड लेना चाहते हैं, या फिर जो रिसेंट हाई है, जैसे यहाँ पे एक हाई है, इसको मतलब जो स्विंग हाई है या फिर जो स्विंग लो है उसको आपको मार्क कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए स्विंग हाई मेरा ये था और स्विंग लो मुझे यहाँ पे मिला था। या फिर आप अगर और भी कंजर्वेटिव है तो क्योंकि स्विंग हाई और जो दिन के हाई है उसके बीच में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है नहीं, लगभग फाइव टू सिक्स पॉइंट्स का डिफरेंस है, तो आप इस हाई को भी पकड़ सकती है, आपके ऊपर है, आप इस स्विंग हाई को, आप इस हाई को पकड़ेंगे या फिर इस हाई को पकड़ेंगे, ठीक है। और जैसे ही यहाँ पे आप इसको पकड़ मार्क करके रखते हैं तो देखिए धीरे धीरे क्या हुआ, इस कैंडल में जाके vwap, vwap ने इस हाई के ऊपर अपना क्लोजिंग दिया, या फिर आप कह सकते हैं इस हाई के ऊपर भी अपना क्लोजिंग दे चुका है। और जैसे ही यहाँ पे इस तरह का क्लोजिंग आया, देखिए vwap भी अपना डायरेक्शन चेंज कर चुका है। अब यहाँ पे क्या है, बहुत देर से ये एक रेंज में मूव कर रहा था, ये तो पहला चीज़ है। दूसरा चीज़ है vwap भी आपका फ्लैट हो चुका था, तो यहाँ पे एक अच्छे ट्रेड सेटअप बनते थे या फिर ट्रेड आप कह सकते हैं अच्छे बाइंग सेटअप बन रहे थे, क्योंकि ऊपर की तरफ ब्रेकआउट मिला था।
सेम चीज़ अगर नीचे की तरफ हमें मिलता तो हम कह सकते हैं अच्छा सेलिंग सेटअप यहाँ पे बना हुआ था। और जैसे ही आप इस चीज़ को फॉलो करेंगे तो आपको सिंपली कुछ नहीं करना था, यहाँ पे इस हाई को मार्क कर लेना था, मतलब ये जो हाई है इसको आपको मार्क करना था या फिर इस हाई को मार्क करना है। जैसे ही यहाँ पे इसके ऊपर आपको एक क्लोजिंग मिलता है या फिर आपको मूवमेंट दिखता है स्टेडीली, मतलब ये मूवमेंट कुछ इस तरह के नहीं होने चाहिए कि ये ऐसे ऊपर की तरफ गए फिर से नीचे आ गए। कुछ कुछ देर तक आपने देखा कि यहाँ पे स्टेडी है या फिर आप इस कैंडल के क्लोजिंग के वेट कर रहे थे। और टाइम अगर आप देखेंगे लगभग 12:30 के बाद का टाइम है, मतलब एटलीस्ट 1 पीएम के आसपास का टाइम है। और जैसे ही आपने ये देखा 26, 24, 25 के लेवल पे, तो आप यहाँ पे एक बाइंग जनरेट कर सकते थे। आप मैक्स टू मैक्स, आप अगर बहुत ज़्यादा कंजर्वेटिव है तो आपको इस लेवल पे 2600 पे अपना स्टॉप लॉस लगाना था। और अगर आप थोड़े बहुत मतलब रिस्क ले सकते हैं तो आप यहाँ पे भी अपना स्टॉप लॉस लगा सकते थे 2610, 8 इस लेवल के आसपास। और ये अगर आप लगाते तो देखिए ये जो स्टॉक है धीरे धीरे ऊपर की तरफ मूवमेंट दिखाया और ऑलमोस्ट इसका जो हाई था वो आपके थे 2680, 90 के लेवल तक। और इसके बीच में देखिए vwap किस तरीके से एक्टिव हो चुका है या फिर आप कह सकते हैं ट्रेंडिंग हो चुका है। तो पहले आपने देखा कि यहाँ पे inactive vwap था, इसीलिए आपने इस पे बाय या सेल करने के लिए अपना डिसीजन बनाया। उसके बाद आपने लेवल मार्क किए हाई या फिर लो, जो भी लेवल्स है। जैसे ही हाई के ऊपर यहाँ पे क्योंकि क्लोजिंग आया तो आप यहाँ पे बाइंग के लिए चले गए और जैसे ही इस क्लोजिंग आया, इस क्लोजिंग के बाद आपने बाय किया और यहाँ से एक अच्छा मूवमेंट आपने कैप्चर किया था। तो अगर आप 2600 के लेवल पे भी अपना स्टॉप लॉस लगाते तो यहाँ पे 20-25 पॉइंट्स का आपका स्टॉप लॉस था और यहाँ से यहाँ तक का। और यहाँ पे आपने जो मूवमेंट्स कैप्चर किए ऑलमोस्ट 60 पॉइंट्स के आसपास थे, तो आपने इजीली वन is to to का रिस्क टू रिवार्ड यहाँ पे अचीव कर लिया था, ठीक है। तो इसी तरीके से और अगर पीछे चल के देखेंगे तो देखिए यहाँ पे लगभग vwap इनएक्टिव नहीं था क्योंकि एक ट्रेंड दिख रहा था। यहाँ पे आप दिखेंगे, आपको दिखेंगे कि ये डाउनवर्ड स्लोप में था। यहाँ पे कुछ देर तक ट्रेंडिंग था, अगर सॉरी यहाँ पे कुछ देर तक ये इनएक्टिव लेवल पे था क्योंकि एकदम स्ट्रेट लगभग लग रहे थे। तो अगर आप इस लो के नीचे, मतलब ये जो स्विंग लो है, इस स्विंग लो के नीचे अगर आप सेल करते तो कुछ पॉइंट्स आपको यहाँ पे ज़रूर मिलते अगर आप अपना स्टॉप लॉस vwap पे ही लगा देते तो। हो सकता है यहाँ पे one is to one point two, one point three का आपको टारगेट मिल जाता, ठीक है। इसी तरीके से अगर आप और भी पीछे चल के देखेंगे तो देखिए यहाँ पे भी कुछ देर तक ये इनएक्टिव हो चुका था। अगर आप इस लेवल पे देखेंगे तो देखिए यहाँ पे कुछ आपको इनएक्टिविटी का फेज दिख रहा है, जैसे यहाँ पे हॉरिजॉन्टल के आसपास है। तो आप क्या कर सकते थे, आप इस स्विंग लो के नीचे सेल करने के लिए सोच सकते थे 2586 लेवल के नीचे, और 25 लगभग 2600 का अपना, आपका स्टॉप लॉस होता तो फोर्टीन फोर्टीन पॉइंट्स का आपका स्टॉप लॉस था। और अगर आप यहाँ पे सेल करते तो आप देख पाएंगे यहाँ पे इसका जो मूवमेंट था लगभग 2560 के लेवल तक आ चुका था। तो यहाँ पे आपने इजीली 20 टू 25 पॉइंट्स का गेन बना लिया था 14 पॉइंट्स के स्टॉप के हिसाब से। सो यहाँ पे भी आपको 1.5 1.6 का रिस्क टू रिवार्ड मिल रहा था, ठीक है। इसी तरीके से अगर आप यहाँ पे भी देखेंगे, देखिए यहाँ पे भी vwap कुछ देर के लिए आपको फ्लैट दिख जाएगा। यहाँ पे देखिए फ्लैट, एक फ्लैट मूवमेंट आपको यहाँ पे दिख रहा है। तो जैसे ही आपने इस तरह का फ्लैट मूवमेंट देखा तो आपने क्या किया, अपना जो लो है इसको मार्क किया और जो हाई है इसको भी आपको मार्क करना था। तो इस दिन का जो हाई था, आ, या तो आप इस लेवल को मार्क कर सकते थे या फिर आपको ये हाई मार्क करना था। तो ये आपके ऊपर है, आप कौन सा हाई पकड़ के चलेंगे। तो अगर आप इस, इस हाई को या फिर इस हाई को मार्क करते हैं और उसके बाद देखिए यहाँ पे मूवमेंट कहाँ तक आया आपका, पहले तो ये हाई था, या तो आप इस हाई को मार्क करते या फिर आप यहाँ पे जो हाई था इस हाई को मार्क करते। तो अगर आप यहाँ पे बाय करते तो ऑलमोस्ट 2565 के ऊपर आसपास बाय करते और यहाँ पे अगर करते तो 2570 75 के आसपास आप बाय करते। और इसने 2610 का हाई लगा था, तो यहाँ पे भी आपको मोर और लेस 40 पॉइंट्स के प्रॉफिट मिल रहे थे अगर आप 70 के लेवल पे लेते। और अगर यहाँ, यहाँ पे लेते और भी 10 पॉइंट्स आपको एडिशनली, मतलब आप ऑलमोस्ट कह सकते हैं यहाँ पे 26 <clears throat> सॉरी 50 पॉइंट्स से 40 पॉइंट्स का प्रॉफिट आपको यहाँ पे मिल रहा था। तो इस तरीके से आप vwap के जो अगर vwap अगर इनएक्टिव या फिर फ्लैट हो जाता है कुछ देर के लिए तो उसको आप यूज़ कर सकते हैं अपने intraday trading के लिए। अब यहाँ पे क्या है कि अगर आपको सिर्फ और सिर्फ vwap के बेसिस में ट्रेड करने मतलब नहीं आते या फिर पसंद नहीं आते तो आप अपना जो सेटअप है उसको पहले अप्लाई कीजिए। उसके बाद यहाँ पे आपने देखा कि फ्लैटनेस आया और आपके सेटअप में किसी कारण से समझिए आपको बोल रहा है कि इस लेवल पे आके आपको बोल दिया कि बाय आपके होने चाहिए। जैसे समझिए किसी मूविंग एवरेज का क्रॉसओवर है जो आपको यहाँ पे बाय बोल रहा है, तो आपने क्या देखा कि इस हिसाब से आप ट्रेड करते थे और इस पे आपको बाय एंट्री दे चुका है और उसके साथ साथ आपको एक एडिशनल कन्फर्मेशन भी मिल चुका है कि यहाँ पे बाय मुझे करने चाहिए थे, क्योंकि vwap मेरा पिछले कुछ टाइम से इनएक्टिव था या फिर फ्लैट था। तो आप यहाँ पे इजीली बाय एंट्री अपना ट्रिगर कर सकते थे और आपको यहाँ पे अच्छा खासा प्रॉफिट मिल सकता था। तो या तो आप इंडिविजुअली सिर्फ और सिर्फ इस vwap के ऊपर inactive vwap के हिसाब से ट्रेड कर सकते हैं, या फिर आप कह सकते हैं flat vwap के हिसाब से ट्रेड कर सकते हैं और प्राइस एक्शन को यूज़ करके, या फिर आप अपना जो intraday trading सेटअप है उसके साथ इस inactive vwap को पंच कर सकते हैं और इसको एक एडिशनल कंफर्मेशन के तौर पे यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे एक चीज़ ज़रूर ध्यान रखिएगा कि स्टॉक्स आपको मैनुअली देखने पड़ेंगे, एक एक करके स्टॉक आप, आपको देखना पड़ेगा। तो इसीलिए इसके लिए बेटर रहेगा आप एक अपना जो लिस्ट ऑफ स्टॉक्स है उसको बना के रखिए और उसी को कुछ देर बाद मतलब लगभग 10 बजे के बाद से चेक करते रहिए कि किसमें एक इनएक्टिविटी फेज आपको दिख रहा है। तो जिस भी स्टॉक में आपको इस तरीके का इनएक्टिविटी फेज दिख रहा है उस स्टॉक पे आप ज़रूर यहाँ पे सेलिंग या बाइंग के पॉइंट ऑफ व्यू पे सोच सकते हैं और अपने सेटअप को भी उसके साथ कंबाइन कर सकते हैं। तो इससे आपको कुछ अच्छे रिजल्ट्स मिल सकते हैं, ठीक है। तो अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आप चैनल पे नए हैं और मेरा काम अगर आपको पसंद आता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे मोटिवेट ज़रूर कीजिएगा और उसी के साथ कमेंट में बताइएगा आपको ये प्रोसेस या फिर स्ट्रैटेजी आप कह सकते हैं या फिर आप कह सकते हैं एक एडिशनल कंफर्मेशन टेक्निक कैसा लगा। तो मुझे भी कुछ मतलब हेल्प मिलेगा ये जानने में कि आपको कैसा पसंद आता है या नहीं। और उसके साथ ये भी बताइएगा कि आने वाले टाइम में आप और कौन से टॉपिक के ऊपर वीडियो देखना चाहते हैं। और उसी के साथ अगर आप चाहे तो मेरे telegram channel को भी ज्वाइन कर सकते हो, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर डाल दूंगा। तो वीडियो आज यहीं तक रखते हैं, आने वाले टाइम में मिलेंगे किसी और नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया।